और सुप्रीम कोर्ट ने जहाँ निजी क्षेत्र में चल रहे टीकाकरण से जुड़ी व्यवस्थाओं को लेकर नाराजगी व्यक्त की है, वहीं देश के निजी अस्पतालों में एक ही तरह के वैक्सीन की अलग-अलग कीमतें भी सामने आई हैं। हर अस्पताल न सिर्फ अपने अनुसार वैक्सीन की कीमत तय कर रहा है, बल्कि उस पर सेवा शुल्क भी लगाने लगा है। अपने मुताबिक ही अब अस्पताल सेवा शुल्क भी दवाइयों पर लगा रहा है। साथ ही आपको बता दें, गंभीर बात यह है कि मई के पहले से ही इन्हीं अस्पतालों में वैक्सीन लगवाने के लिए सेवा शुल्क केवल सौ रुपए प्रति खुराक देना पड़ता था, लेकिन अब ये राशि बढ़ाकर तीन गुना तक कर दी गई है। ज्यादातर अस्पतालों में वैक्सीन लगाने के लिए सेवा शुल्क कम से कम दो सौ पचास रुपए से लेकर तीन सौ रुपए तक लिया जा रहा है। और इसी बीच रुख करेंगे अगली खबर की ओर, जहाँ अमेरिका की उपराष्ट्रपति KAMALA_HARRIS और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बीच गुरुवार को फोन पर बातचीत की गई। दोनों नेताओं के बीच वैक्सीन को लेकर हुई इस चर्चा में KAMALA_HARRIS ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से वैक्सीन सप्लाई का वादा किया है। बता दें कि सूत्रों के हवाले से मिली जानकारी के अनुसार यह दावा किया गया है कि ये फोन कॉल KAMALA_HARRIS की तरफ से ही प्रधानमंत्री मोदी को किया गया था। साथ ही आपको बता दें कि पीएम मोदी ने ट्वीट कर लिखा है कि कुछ देर पहले KAMALA_HARRIS से बात हुई। मैंने दुनिया भर में वैक्सीन शेयरिंग के लिए अमेरिका की रणनीति के हिस्से के रूप में भारत को वैक्सीन की सप्लाई के आश्वासन की सराहना की है। इसके अलावा अमेरिकी सरकार, कारोबारियों और प्रवासी भारतीयों से मिले समर्थन के लिए भी मैं उनका धन्यवाद करता हूं। पीएम ने आगे ये भी लिखा कि उन्हें वैक्सीन को लेकर भारत अमेरिका के बीच चल रहे सहयोग को लेकर भी चर्चा की है। साथ ही बताया ये जा रहा है कि पीएम ने KAMALA_HARRIS को भारत आने का न्योता भी दिया है। PM MODI की तरफ से कहा गया कि हालात सुधरने के बाद आप भारत जरूर आइएगा।